एलज और ये में तो एमिपी नियूज के खुलासे के बाद संसद में 28 नवंबर को विदेश मंतरी सुश्वा सुराज ने दिया था बयाण सुश्वा ने छे सुत्रों से संपर्क करने की बात कही थी हमने हर वो संस्था जिससे हमें मदद का भरोसा हो सकता था उस हर संस्था से संपर्क साधा और हर वो व्यक्ति जिससे किसी ने का कि इससे साहता मिल सकती है उससे भी संपर्क साधा और उस संपर्क साधने का फाइदा एक हुआ कि एक के बाद एक छे सोर्से हमें ऐसे मिले जिन उसे बड़े सुत्र और एराग की रेट क्रिसेंट संस्था क्या द्यक्ष थे यासिन अब्बास अब्बास ने ABP News को बताया है कि जुलाई 2014 के बाद से उनसे भारतीय सरकार ने कोई संपर्क नहीं किया है संसथ में सुष्चमा ने ये भी भरोसा दिलाया था कि वो मसीह की बात को पूरी तरह सच मान कर भारतीयों की खोज को नहीं रोक सकती वो पहले दिन से ये कह रहा है कि जिस कंपनी में हम काम करते थे वह बंगलादेशी भी थी और भारतीय भी थी वो हमें एर्बिल ले जा रहे थे रास्ते में उन्होंने का बंगलादेशी अलग हो जाएं भारती अलग हो जाएं बंगलादेशी अलग हो गए उनको उन्होंने छोड़ दिया और भारतियों को वो साथ ले गए और एक किसी इस इंसान जिंगल में जाके उन्होंने सब को गोली से उड़ा दिया मैं बच गया और मैं वापसा मुझे लगता है कि बुद्धिमत्ता का भी और सरकार की जिम्मेदारी का भी ये तकाजा था कि उसके बयान को अस्विकार करते हुए हम उनकी तलाश में लगान देखा आपने सुष्मा ने संसद में एराक में लापता भारतियों के खोजने की बात कही थी सवाल उठता है कि विदेश मंतरी के भरोसे के बाद भी लापता भारतियों के ढूंडने की कोशिश क्यों नहीं हुई? इन यह हैं अगस का थासे के भी लाद है कि वोगानो लेवाता सृवा σच थे नहींा है कि यह है ची कोशिश के बढ़ाति है कि अट्साध का भा million कोशिष ए्टिष इसाल उत्छिस कि अपडार के घ्पड़न है